Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में जो आपका सब्जेक्ट हो जाता है वर्तमान भारतीय समाज और प्रारंभिक शिक्षा, इसके बहुविकल्पीय प्रश्नों की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलते हैं आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन आपका हो जाता है, राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की घोषणा की गई, कब की गई? तो 16 अप्रैल 1976 को, 10 मार्च 1975 को, या 20 जनवरी 1980 को, या 9 सितंबर 1985 को। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाता है वो आ ऑप्शन, यानी कि 16 अप्रैल 1976 को। सन 1976 में देश की पहली जनसंख्या नीति की घोषणा की गई। बाद में 1981, कब? तो 1981 में इस जनसंख्या नीति के तहत जन्म दर और जनसंख्या वृद्धि में कमी लाना, विवाह की न्यूनतम आयु में वृद्धि करना, परिवार नियोजन को प्रोत्साहित करना और महिला शिक्षा पर विशेष जोर देने का लक्ष्य रखा गया था। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस मनाया जाता है 10 जून को, 4 जून को, 5 जून को या 8 जून को। तो इसमें आपका आंसर सा ऑप्शन जो हो जाता है वो राइट है, यानी कि 5 जून राइट है। बच्चों में मूल्यों के विकास में सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका है किसकी है? पास पड़ोस की, परिवार की, मित्रों की या समाज की। यहाँ पे ये पूछा जा रहा है कि सबसे ज्यादा है ना सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका तो हो जाता है समाज। तो इस तरह से आपका जो दा ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सद्भावना को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है जातिवाद, प्रांतीयता, सांप्रदायिकता, उपर्युक्त सभी। तो आंसर की तरफ चलते हैं। इसमें जातिवाद, प्रांतीयता और सांप्रदायिकता ये सभी हो जाते हैं। इस तरह से आपका उपर्युक्त सभी यानी दा ऑप्शन राइट हो जाता है। क्वेश्चन है, बाल श्रमिक बनने का मुख्य कारण नहीं है अत्यधिक गरीबी, अशिक्षा, जनसंख्या वृद्धि, प्रतिस्पर्धा। तो इसमें जो आपका हो जाता है प्रतिस्पर्धा, ये राइट आंसर हो जाता है, यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। दिवा स्वप्न पुस्तक के लेखक है लेखक है गिजू भाई, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी या सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो इसमें आपका आंसर जो हो जाता है वो हो जाता है गिजू भाई, यानी दिवा स्वप्न पुस्तक के लेखक तो गिजू भाई, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन देख लेते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी अनौपचारिक शिक्षा, शिक्षा की विशेषता है? इसको समझ लेते हैं। अनौपचारिक शिक्षा यानी वो शिक्षा जो हम कहीं भी कभी भी प्राप्त कर सकते हैं, उसके लिए क्या करना होता है? कुछ भी नहीं करना होता है कि कोई एक टाइम फिक्स करना है, कोई एक टीचर फिक्स करना है या सिलेबस फिक्स करना है। हमको हर जगह पे कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, चाहे वो बड़े हों हमसे या हमसे छोटे हों, है ना। ऐसा नहीं है कि उम्र के अकॉर्डिंग हम कुछ सीखते हैं, हम सभी से कुछ ना कुछ सीखते हैं, यहाँ तक हम जीव जंतुओं से भी कुछ ना कुछ सीखते हैं। तो कहने का मतलब ये है जो ये शिक्षा हो जाती है वो अनौपचारिक होती है। और औपचारिक शिक्षा किसे कहते हैं? जो शिक्षा सीखने के लिए, प्राप्त करने के लिए हमें एक टाइम देना होता है, एक सिलेबस होता है, फिक्स सिलेबस, प्लस एक टीचर होते हैं, ये सब चीज़ें होती हैं, वो औपचारिक शिक्षा हो जाती है। तो यहाँ पे समझ लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी अनौपचारिक शिक्षा की विशेषता है। स्थान निश्चित नहीं होता, जी हाँ बिल्कुल सही है। समय निश्चित नहीं होता, ये भी आपका बिल्कुल सही है। स्वतंत्र होती है, जी हाँ बिल्कुल स्वतंत्र होती है। तो इसलिए अनौपचारिक शिक्षा की विशेषता ये सभी हो जाती हैं, इसलिए द ऑप्शन राइट हो जाता है। संविधान में किस भाषा को राजभाषा का दर्जा मिला है? हिंदी, उर्दू, अंग्रेजी या फारसी? तो आपका हिंदी हो जाता है, यानी आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। क्वेश्चन है, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया या कथन है, जॉन लॉक का, रविन्द्रनाथ टैगोर का, जॉन डीवी का या महात्मा गांधी का? तो जॉन डीवी यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। शिक्षा शब्द का शाब्दिक अर्थ है अंतर्निहित शक्तियों का विकास, बहिर्मुखी शक्तियों का विकास, शारीरिक विकास करना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें हो जाता है उपर्युक्त में से कोई नहीं। अब आपके माइंड में होगा कि अगर कोई नहीं है तो फिर इसका राइट आंसर क्या है, है ना। तो शिक्षा शब्द का अर्थ है सीखने सिखाने की प्रक्रिया। क्या है कि सीखने सिखाने, सीखने सिखाने की प्रक्रिया, की प्रक्रिया हो जाता है, ठीक है ना, प्रक्रिया। तो इस तरह से आपका इसमें ऐसा तो कुछ नहीं, देखिए अंतर्निहित शक्तियों का विकास है, बहिर्मुखी शक्तियों का विकास है और शारीरिक विकास करना है, लेकिन सीखने सिखाने की प्रक्रिया नहीं है, इसलिए ये उपयुक्त में से कोई नहीं, यही आपका राइट आंसर हो जाता है। और एक चीज जो अभी हमने 108 का जो पढ़ा, संविधान में किस भाषा को राजभाषा का दर्जा मिला, तो हिंदी को। और 14 सितंबर कब, यहाँ पे देख लेते हैं, इसको समझ लेते हैं, फिर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 14 सितंबर, सितंबर, 14 सितंबर आपका हो जाता है, यहाँ पे देख लेते हैं, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, कब? तो उन्नीस सौ उनचास को राजभाषा के रूप में अंगीकार किया। इसलिए भारतवर्ष में प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को, कब? तो 14 सितंबर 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 को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे हो जाता है आपका। उसके बाद क्वेश्चन है आपका, दूरवर्ती शिक्षा को कहते हैं पत्राचार शिक्षा, दूरस्थ शिक्षा, स्वतंत्र अध्ययन, उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी यानी दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। शिक्षण के तीन केंद्र बिंदु हैं, कौन से हैं शिक्षण के तीन बिंदु? अध्यापक, बालक और पाठ्यक्रम है। विषय अध्यापक श्यामपट है, पुस्तकें बालक और अध्यापक है, बालक बालिकाएं और अध्यापक है। तो आपका जो आ ऑप्शन यानी अध्यापक, बालक और पाठ्यक्रम है, ये राइट हो जाता है। शिक्षण को रोचक और प्रभावशाली बना देती है चित्रकला, विज्ञान, शिक्षण में प्रयुक्त युक्तियां, लेखन की कला। तो शिक्षण में प्रयुक्त युक्तियां जो हो जाती हैं वो आपका राइट आंसर हो जाता है, यानी कि सा ऑप्शन राइट हो जाता है। शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक अपनी जन्मजात शक्तियों को अभिव्यक्त करता है। ये कथन है जॉन डीवी का, रूसो का, फ्रोबेल का, मॉन्टेसरी का। तो इसमें फ्रोबेल हो जाते हैं, यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। मेरिया मॉन्टेसरी भारत आई, यानी जो मारिया मॉन्टेसरी हैं उन्हीं को कहीं कहीं पे मेरिया मॉन्टेसरी लिखा होता है, मारिया मॉन्टेसरी लिखा होता है। 1909 में, 1919 में, 1929 में या उन्नीस सौ उनतालीस में। तो इसमें आपका जो आंसर हो जाता है वो उन्नीस सौ उनतालीस यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उन्नीस सौ उनतालीस में डॉक्टर जी एस एरेंडेल के निमंत्रण पर यानी निमंत्रण पर वे अपने भतीजे और दत्तक पुत्र मिस्टर मारियो मॉन्टेसरी के साथ भारत आए। ये दो, दोनों कितने दिनों तक यहाँ रहे? तो दस वर्षों तक, ठीक है ना, दस वर्षों तक रहे। उसके बाद क्वेश्चन हो जाता है, जनसंख्या शिक्षा में सबसे अधिक उत्तरदायित्व है अभिभावकों का, समाज का, शिक्षकों का या राष्ट्र का? तो शिक्षकों का हो जाता है। इस तरह से सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। शिक्षा के अधिकार के क्रियान्वयन की प्रमुख चुनौती है प्रशिक्षित शिक्षकों का अभाव, दोषपूर्ण पाठ्यक्रम, शासकीय उदासीनता, उपर्युक्त सभी। तो इसमें उपर्युक्त सभी जो है वो राइट हो जाता है। क्वेश्चन हो जाता है आपका, पाठ योजना का निर्माण आवश्यक है छात्रों को पढ़ने की प्रेरणा हेतु, छात्र को भटकने से बचाने हेतु, शिक्षक को छात्र के विषय में सूचित करने हेतु या शिक्षण को योजनाबद्ध करने हेतु। तो आंसर जो आपका हो जाता है वो हो जाता है शिक्षण को योजनाबद्ध करने हेतु, यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। क्वेश्चन है, परिवार के द्वारा बालकों को प्राप्त होती है जीवन व्यवहार की शिक्षा, पारस्परिक सहयोग की शिक्षा, जीविकोपार्जन की शिक्षा या उपर्युक्त सभी। उपर्युक्त सभी हो जाता है, इसलिए यानी द ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। वैदिक कालीन गुरुकुल शिक्षा किस जीवन दर्शन पर आधारित थी? प्रकृतिवाद, आदर्शवाद, समाजवाद या व्यवहारवाद? तो इसमें आदर्शवाद राइट आंसर हो जाता है, इस तरह से आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। बौद्धिक शिक्षा का प्रमुख केंद्र था, तो बौद्धिक शिक्षा का प्रमुख केंद्र नालंदा, गया, गुजरात या बंगाल। तो इसमें आपका हो जाता है नालंदा, यानी कि आपका आ ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता कहा जाता है। किसको कहा जाता है? क्लाइव को, चार्ल्स ग्रांट को, कॉर्नवालिस को या कोई नहीं? तो लॉर्ड मैकाले को कहा जाता है, ठीक है ना। जब लॉर्ड मैकाले को कहा जाता है तो इसमें अब आपके क्या है, यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत आ गई कि इसमें लॉर्ड मैकाले तो आंसर ही नहीं है, यानी ऑप्शन में दिए ही नहीं है, लेकिन आपको लिखना लॉर्ड मैकाले ही रहेगा। अब इसमें अगर इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है, अब ऑप्शन नहीं है, तो ये अब इसमें सीरीज में आपका बा माना गया है चार्ल्स ग्रांट, लेकिन राइट आंसर लॉर्ड मैकाले ही है, ठीक है ना। उसके बाद क्वेश्चन है आपका, छनाई का सिद्धांत प्रतिपादित किया था, किसने किया था? ऑकलैंड ने, एडम स्मिथ ने, मैकाले ने या न्यूटन ने? तो मैकाले हो जाते हैं। और देखिए इन्होंने क्या किया, छनाई का सिद्धांत लॉर्ड मैकाले के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। छनाई के सिद्धांत के अंतर्गत अंग्रेज सरकार केवल ऐसे वर्ग को शिक्षित करना चाहते थे जो उनके अनुकूल हो, वो केवल उच्च वर्ग को शिक्षित करना चाहते थे, ठीक है ना। तो यही इनका छनाई का सिद्धांत था, यानी छन छन कर लोगों को, यानी छान छान कर लोगों को क्या करना था, अंग्रेजी शिक्षा देना था, ये चीज हो जाती है। उसके बाद हो जाता है आदर्शवाद के अनुसार शिक्षा का केंद्र बिंदु क्या है? आदर्शवाद के अनुसार शिक्षा का केंद्र बिंदु शिक्षक है, शिक्षार्थी है, पाठ्यक्रम है या विद्यालय है। तो शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों हो जाते हैं, दोनों का माना गया है, लेकिन अगर सबसे ज्यादा तो शिक्षक, ठीक है ना, तो इसलिए आपका ऑप्शन राइट हो जाता है। निम्न में से कौन आदर्शवादी नहीं है? इसमें कह रहे हैं जो नहीं है वही सही है। सुकरात, प्लेटो, हीगल या डीवी। तो डीवी नहीं है, यानी यही सही आपका हो जाता है, यानी कि द ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। निम्न में से कौन प्रकृतिवादी दार्शनिक है? सुकरात, प्लेटो, हॉर्न, स्पेंसर। तो स्पेंसर हो जाते हैं, यानी कि आपका द ऑप्शन राइट हो जाता है। प्रकृतिवाद किस प्रकार के अनुशासन की बात करता है?
तो प्रकृतिवाद किस प्रकार के अनुशासन की बात करता है? दमनात्मक अनुशासन, मुक्त्यात्मक अनुशासन, प्रभावात्मक अनुशासन या सामाजिक अनुशासन। तो मुक्त्यात्मक अनुशासन यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। विद्यालय को समाज का लघु रूप मानते हैं, आदर्शवादी, प्रकृतिवादी, प्रयोजनवादी या मानववादी। तो इसमें जो आंसर आपका हो जाता है वो प्रयोजनवादी यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। विवेकानंद ने जन शिक्षा के लिए संस्था स्थापित की, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज या वेदांत समाज। इसमें आपका जो आंसर हो जाता है वो रामकृष्ण मिशन। और स्थापना की अगर बात की जाए तो एक मई, कब? तो एक मई अठारह सौ सत्तानवे यानी 1897 ये हो जाता है। टैगोर जी द्वारा रचित पुस्तक क्या थी? हिंद स्वराज, गीतांजलि, शिक्षा दर्शन या उपर्युक्त में से कोई नहीं, तो गीतांजलि हो जाती है, ठीक है ना। गीतांजलि आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है आपका, वर्ष 1901 में शांति निकेतन की स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी, किस स्थान पर? कलकत्ता, बम्बई, दार्जिलिंग या बोलपुर। तो बोलपुर इसका राइट आंसर हो जाता है। गिजू भाई का जन्म कौन से स्थान पर हुआ? देख लेते हैं, चित्तल महाराष्ट्र, दिल्ली, जयपुर या कानपुर। तो चित्तल महाराष्ट्र हो जाता है। और अगर बात की जाए स्थापना की तो 15 नवंबर 1885, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे क्या गिजू भाई का जन्म कौन से स्थान पर हुआ? तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर जन्म की बात कर रहे हैं तो चित्तल महाराष्ट्र में, ठीक है ना। और सन की बात करें जन्म के तो 15 नवंबर 1885 हो जाता है। क्वेश्चन है, किंडरगार्टन प्रणाली के जन्मदाता कहे जाते हैं फ्रोबेल, मॉन्टेसरी, रूसो, हर्बर्ट। तो आंसर हो जाता है आपका फ्रोबेल, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। और 1840 में, ठीक है ना। क्वेश्चन है, बालक को स्वयं ही ज्ञान प्राप्त करने का अवसर दिया जाना चाहिए, शिक्षक को उसके कार्य में कम हस्तक्षेप करना चाहिए। तो इसमें ये ये कथन किसका है? तो ये कथन मॉन्टेसरी का हो जाता है, इसलिए सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। शिक्षा सामाजिक संबंधों का जाल है या किसका कथन है? लापियर का, गांधी जी, रविन्द्रनाथ टैगोर या मेकाइवर। तो मेकाइवर यानी दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। यहाँ पे आपका क्वेश्चन है, समाज की सबसे छोटी इकाई क्या है? विद्यालय, परिवार, सामाजिक संस्थाएं या व्यक्ति। आपका व्यक्ति यहाँ पे दा ऑप्शन राइट माना गया है, लेकिन परिवार की सबसे छोटी इकाई क्या हो, समाज की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो परिवार, ठीक है ना। तो इस तरह से आपका ये भी आंसर राइट है। वैसे तो आपका परिवार ही है, लेकिन इसमें आपका व्यक्ति राइट माना गया है, ठीक है ना। आप चीज़ों को समझ के ही करिएगा। नव विद्यालय नव विद्यालय को समस्त संसार नहीं वरन समस्त मानव जाति का आदर्श लघु रूप होना चाहिए। ये कथन किसने लिखा है? रेमंड ने, टीपी नन ने, बालकृष्ण जोशी ने या रॉस ने? तो टीपी नन ने, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। स्कूल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? फ्रेंच, जर्मन, लेटिन, इनमें से कोई नहीं। कह रहे हैं स्कूल शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है, तो इनमें से कोई नहीं, यही आपका आंसर राइट है, क्योंकि देखिए इसमें से कोई नहीं, और यहाँ पे क्या है, सा ऑप्शन राइट माना गया है, यानी कि लेटिन, लेकिन ये आपका सही नहीं है। विद्यालय शब्द की उत्पत्ति ग्रीक शब्द किससे, तो ग्रीक शब्द स्कोला या स्कोले से हुई है, जिससे तात्पर्य है अवकाश, जिससे तात्पर्य क्या है, अवकाश, ठीक है ना। ग्रीक एक जीवित भाषा है, जबकि लेटिन को मृत या विलुप्त भाषा माना जाता है, ठीक है ना। तो इस तरह से इसमें जो आपका आंसर हो जाता है, इनमें से कोई नहीं, यही आपका राइट आंसर हो जाता है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विद्यालय कौन-कौन प्रकार के कार्य संपादित करता है? तो इसमें हो जाता है संरक्षण कार्य हो जाता है, प्रगतिशील कार्य, निष्पक्ष कार्य और उपर्युक्त सभी। तो प्रगतिशील कार्य यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। किसी राष्ट्र की उन्नति विधानसभाओं, व्यवसाय, व्यवसायों और कारखानों से नहीं बल्कि विद्यालय से होती है। ये कथन किसका है? डॉक्टर राधाकृष्णन का, बालकृष्ण जोशी का, ब्रेडले का या नन का? तो इसमें आपका हो जाता है डॉक्टर राधाकृष्णन का हो जाता है, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। विद्यालय और समुदाय के मध्य सशक्त संबंध होने चाहिए, क्योंकि स्कूल बड़े समुदाय के अंतर्गत एक लघु समुदाय है। सामाजिक मूल्यों को जानने के लिए समुदाय और विद्यालय पृथक पृथक है। शिक्षा को वास्तविक बनाने के लिए, तो इसमें आपका आंसर हो जाता है शिक्षा को वास्तविक बनाने के लिए, यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। राज्य विशिष्ट रूप से कमजोर वर्ग के शैक्षिक व आर्थिक हितों को ध्यान में रखेगा। यह संविधान की धारा में वर्णित है, अनुच्छेद सैतालीस, अनुच्छेद छियालीस, अनुच्छेद उनतीस या अनुच्छेद पैंतालीस। तो ये आपका जो हो जाता है वो अनुच्छेद छियालीस, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट है। जो मूल्य संपूर्ण विश्व की प्रगति एवं भलाई से संबंधित होते हैं वे कौन से मूल्य कहलाते हैं? सत्य, वैश्विक, संपूर्ण या कोई नहीं। तो इसमें आपका हो जाता है बा ऑप्शन, यानी वैश्विक आपका राइट आंसर हो जाता है, ठीक है ना। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है एनसीईआरटी ने कितने मूल्यों को स्वीकारा है? तिरासी, अस्सी, बयासी या चौरासी। तो इसमें भी आपका जो ऑप्शन है यानी तिरासी, अस्सी, बयासी और चौरासी, तो इसमें आपका आ ऑप्शन राइट माना गया है, लेकिन एनसीईआरटी के अनुसार मूल्यों की संख्या थर्टी टू है।
मूल्य हमारे व्यवहार को क्या करते हैं? दर्शित, प्रेरित, नियंत्रित या उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। कौन सा? तो दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है, ठीक है ना। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वर्तमान में बालकों में मूल्य विकास हेतु सबसे प्रभावी संचार माध्यम कौन सा है? सबसे प्रभावी संचार माध्यम देख लेते हैं इसमें, तो आपका हो जाता है वर्तमान में बालकों में मूल्य विकास हेतु सबसे प्रभावी संचार माध्यम समाचार पत्र, वीसीआर, टीवी या रेडियो है। तो आपका आंसर जो हो जाता है वो आपका कौन सा हो जाता है? तो टीवी हो जाता है, यानी कि सा ऑप्शन राइट है। निम्नलिखित में से वर्तमान भारत में राष्ट्रीय एकीकरण के लिए कौन-कौन सी बाधाएं हैं? जातिवाद, सांप्रदायिकता, प्रांतीयता या उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। राष्ट्रीय एकीकरण का अर्थ है सभी भारतीयों को एक जैसा बनाना, भारतीयों में सांस्कृतिक विभिन्नताओं को स्वीकार करना, सभी भारतीयों को किसी एक संप्रदाय का समर्थक बनाना, सभी भारतीयों को एक जैसी पोशाक पहनाना। तो बा ऑप्शन हो जाता है भारतीयों में सांस्कृतिक विभिन्नताओं को स्वीकार करना, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। आदर्श समाज की प्रमुख विशेषता है धन दौलत, स्वास्थ्य, साक्षरता, अनुशासन। तो इसमें आपका क्या हो जाता है? इसमें आपका साक्षरता यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। बच्चे की समाजीकरण का आद्य व्यक्ति है शिक्षक, माता पिता, धर्मोपदेशक। तो इसमें आपका हो जाता है माता, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। विद्यालय समाज का लघु रूप है या कथन किसका है? डीवी, थॉम्सन, ओटावे, ब्राउन। तो इसमें डीवी हो जाते हैं, यानी कि आ ऑप्शन राइट हो जाता है। ये आप लोगों के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस तरह के क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर आते हैं एग्जाम में, ठीक है ना। आपके अति लघु टाइप में भी पूछे जाते हैं जॉन डीवी से रिलेटेड, ठीक है ना। शिक्षा का सर्वप्रिय उद्देश्य क्या है? सामाजिक दक्षता, व्यावसायिक दक्षता, मानव निर्माण और नागरिक दक्षता। तो इसमें आपका हो जाता है मानव निर्माण, यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। एमिल की रचना किसने की है? एमिल की रचना तो पेस्टालॉजी ने, प्लेटो ने, रसेल ने या रूसो ने। तो रूसो ने की, इसलिए दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। मूल्य संकट का मुख्य कारण है भाषावाद, क्षेत्रवाद, संप्रदायवाद या स्वार्थपरता। तो स्वार्थपरता हो जाता है, यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद है क्वेश्चन आपका, शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, किस शिक्षा शास्त्री की देन है? जॉन डीवी, रॉस, एडम्स या हिगेम्स। तो जॉन डीवी यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। शिक्षा का कार्य उत्तम नैतिक चरित्र का विकास करना है, किस शिक्षा शास्त्री का विचार है? अरस्तु, प्लेटो, सुकरात, हर्बर्ट। तो हर्बर्ट हो जाते हैं, यानी कि दा ऑप्शन आपका राइट है। शिक्षा अर्थपूर्ण एवं नैतिक प्रक्रिया है, तवा कल्पना नहीं की जा सकती है कि वह उद्देश्य विहीन है, किस शिक्षा शास्त्री का विचार है?
तो रिवलिन, यहाँ पे पहले देख लेते हैं, बाद में आंसर की तरफ चलते हैं। प्रोफेसर हीगले, प्रोफेसर बागले, रिवलिन या डीवी। तो रिगविल, रिवलिन हो जाते हैं, यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। मेरा उद्देश्य बालक के मस्तिष्क को ज्ञान से सजाना नहीं है, वरन उसे यह भी सिखाना है कि वह जब भी आवश्यक हो ज्ञान का प्रयोग कर सके। किस शिक्षा शास्त्री का कथन है? तो यहाँ पे आपका हो जाता है महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंद, रविन्द्रनाथ टैगोर या रूसो। तो रूसो इसमें राइट आंसर हो जाता है। ज्ञान वो पंख है जिसकी सहायता से हम, यहाँ पे हम है, हम स्वर्ग की प्राप्ति कर सकते हैं। कथन किसका है? मिल्टन का, शेक्सपियर का, व्हाइट हेड का या एडम्स का? तो इसमें शेक्सपियर हो जाते हैं, ठीक है ना। समाज विहीन व्यक्ति कोरी कल्पना है, ये कथन किसका है? रेमंड का, रॉस का, जॉन डीवी का या प्लेटो का? तो रेमंड यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। प्रयोगवादी विचारधारा का सबसे बड़ा समर्थक कौन दर्शन शास्त्री है? TP Nunn, Smith, John Dewey, Spear. तो इसमें आपका हो जाता है टीपी नन, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। किस दार्शनिक का मानना है कि शिक्षा का कोई उद्देश्य नहीं होता, उद्देश्य तो केवल व्यक्ति के होते हैं? John Dewey, Peirce, Kant, Heraclitus. तो जॉन डीवी आपका राइट आंसर हो जाता है। उसके बाद है करके सीखो का सिद्धांत किस दार्शनिक विचारधारा की देन है? अस्तित्ववाद, प्रयोजनवाद, प्रकृतिवाद, आदर्शवाद। तो प्रकृतिवाद, ये सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। क्वेश्चन है अध्यापक का स्थान पर्दे के पीछे किस वाद ने स्वीकार किया है? प्रकृतिवाद, आदर्शवाद, योग या न्याय? तो प्रकृतिवाद हो जाता है। तो इस तरह से आपका आ ऑप्शन राइट हो जाता है, ठीक है ना। आपका क्वेश्चन है आदर्शवाद सत्य एवं यथार्थ रूप में किसे स्वीकार करता है? भौतिक संसार, आध्यात्मिक संसार, आध्यात्मिक एवं भौतिक, कोई नहीं। तो आध्यात्मिक संसार यानी कि आपका बा ऑप्शन राइट हो जाता है। आत्मा ही संसार का पदार्थ है और मानसिक स्वरूप सत्य है। किस दार्शनिक का विचार है? ब्रुबेकर, हेंडरसन, रॉस, जेम्स। तो रॉस यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है ना। प्रश्नोत्तर विधि किस दार्शनिक की देन है? तो प्रश्नोत्तर विधि प्लेटो या अरस्तु या सुकरात या स्पेंसर। तो सुकरात, जिसे सुकराती विधि भी कहते हैं। संपूर्ण विश्व परिवर्तनशील एवं विकासोन्मुख है, किसका विचार है? हीगल का, रोजन का, हॉर्न का, जॉनसन का। तो हीगल आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। निम्न में से कौन सी शिक्षण विधि के प्रणेता प्लेटो हैं? प्रश्नोत्तर, व्याख्या, संबंध विधि, आलोचनात्मक। तो इसमें आपका संबंध विधि यानी कि सा ऑप्शन राइट हो जाता है। स्कूल और समाज यानी स्कूल एंड सोसाइटी पुस्तक किस दार्शनिक द्वारा लिखी गई है? तो John Dewey, Harrington, Auguste Comte या डनकन। तो जॉन डीवी यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है।
स्कूल को प्यार का घर यानी होम ऑफ फैमिली किस शिक्षा शास्त्री ने कहा है? पास्टोलॉजी ने, अगस्त कॉम्टे ने, जॉर्ज पेने ने, आर जी कलिंगवुड ने। तो इसमें आपका जो आंसर हो जाता है वो पास्टोलॉजी यानी कि आ ऑप्शन राइट हो जाता है। दर्शन के अनुसार मूल्य क्या है? मानव के जीवन शैली के तत्व, शुद्ध एवं सूक्ष्म तत्व, आर्थिक तत्व हैं और भौतिक तत्व। तो आपका इसमें जो बा ऑप्शन है यानी कि शुद्ध एवं सूक्ष्म तत्व, ये राइट आंसर हो जाता है। इस तरह से जो आपकी सीरीज है वो कंप्लीट हो जाती है। आई होप आप लोगों को सेशन मतलब सीरीज का मतलब ये नहीं कि आपकी पूरी सीरीज कंप्लीट हो जाती है, आपके जो बहुविकल्पीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज है वो कंप्लीट हो जाती है, ठीक है ना। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके अति लघु टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। Thank you.